Hi everyone, Saffron skin care से मैं हूँ Priyanka Srivastava. Welcome back to my YouTube channel. आज मैं शेयर करने वाली हूँ जिसकी स्किन थोड़ी सी डस्की होती है, उन पर मेकअप थोड़ा सा करना डिफ़िकल्ट होता है। आपको इतनी कंफ्यूजिंग होती है कि डस्की टोन को फेयर कॉम्प्लेक्शन में कैसे चेंज करें, क्या प्रोडक्ट्स लगाएँ इसमें कि उनका एक टोन थोड़ा लिफ्ट हो जाए। तो आज मैं वो वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये हमारी रियल की क्लाइंट है, इनका बिफोर पिक्स आप देख रहे हैं। मैंने इनको फेयर टोन में चेंज किया है और बहुत ही प्रिटी लग रही हैं और बहुत ब्यूटीफुल लग रही थी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मेकअप करने से पहले सीटीएम करना बहुत ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है कि हमारे जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं बहुत ईजिली एब्जॉर्ब और पेनिट्रेट हो जाते हैं। तो वीडियो लेंदी ना हो इसलिए मैंने क्लिनजर और टोनर मॉइस्चराइजिंग कर दिया था। स्टार्ट करेंगे हम लोग आइस मेकअप से। फ्रेंड्स, डस्की कलर पे अगर आप ब्राउन शेड करेंगे, उसके जो ब्राउन की जो फैमिलीज़ में पिगमेंट होते हैं बहुत ही कूल होते हैं, तो डस्की एंड ब्रिटिश कलर पे बहुत ही परफेक्ट होता है और ये ज़्यादा लाउड भी नहीं दिखते हैं। और आउटर भी कॉर्नर से स्टार्ट करके हम लोग ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करेंगे। ये जो कलर पिगमेंट है बहुत ही अच्छे से ब्लेंडिंग करेंगे और मर्ज भी करना बहुत ज़रूरी है कि अनइवन सा न दिखे, तो मर्जिंग बहुत आप इम्पोर्टेंट्स है। फ्रेंड्स, क्रीज लाइन पे हमेशा मैट के पिगमेंट यूज़ होंगे एंड जो आई बॉल्स होते हैं उसमें आप ग्लिटर एंड शिमर यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ये लाइनर वगैरह यूज़ किया है, मस्कारा यूज़ कर लिया है। देन उसके बाद से हम लोग ग्लिटर यूज़ करेंगे या शिमर यूज़ कर सकते हैं। शिमर वैसे डस्की टोन पर बहुत ही अच्छा दिखता है क्योंकि वो ज़्यादा लाउड नहीं दिखता है, तो आप शिमर यूज़ कर सकते हैं, ग्लिटर ज़्यादा लाउड दिखेगा। देन उसके बाद से मैंने थ्री डी आईलैशेस यूज़ किया है, इससे आइज़ काफ़ी प्रिटी दिखता है। स्किन पैम्परिंग करने के बाद हमने इस मैक का प्राइमर यूज़ किया है जो बहुत ही बेस रेडियंस नेचुरल होते हैं। काफ़ी ज़्यादा स्किन ग्लोइंग भी दिखता है और हमारे पोर्स को मिनिमाइज़ भी करता है। ऑल ओवर स्किन पे हम लोग अप्लाई करेंगे, ब्रश की हेल्प से कर सकते हैं, नहीं तो फिंगर की हेल्प से बहुत अच्छा हो जाएगा, बहुत ही ईजिली पेनिट्रेट हो जाता है।
फ्रेंड्स, कलर करेक्शन बहुत करना ज़रूरी होता है। जहाँ जहाँ पैची स्किन हो, डार्क सर्कल्स हो या एक्ने वगैरह हो तो उसको हाइड करना बहुत ज़रूरी होती है, नहीं तो हमारे फेस पे अगर हम बेस यूज़ करेंगे तो वो ग्रे हो जाएगा। तो पहले हम लोग first of all colour correction करेंगे। कलर करेक्शन बहुत ज़रूरी होता है। अभी मैंने जो प्रोडक्ट्स यूज़ किया है वो मेकअप स्टूडियो का किया है। मेकअप स्टूडियो का करेक्शन भी बहुत ही अच्छा है। आप बहुत ही ईजिली तरीके से फेस के अकॉर्डिंग करेक्शन कर सकते हैं। ना अब हम लोग अब बेस यूज़ करेंगे। बेस मैंने मेकअप स्टूडियो का किया है। ये काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग होता है और वाटर प्रूफ होता है, काफ़ी लॉन्ग टाइम स्टे रहता है। तो ब्यूटी ब्लेंडर से हम लोग इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे। हमेशा ब्यूटी ब्लेंडर वेट होना चाहिए। अगर आपका वेट नहीं है तो जो स्प्रे आता है मेकअप फिक्सर वाला, तो उससे मेकअप फिक्सर से स्प्रे करें, then उसके बाद से ब्लेंड करें। और जितना अच्छा ब्लेंडिंग करेंगे उतना अच्छा स्किन में एब्जॉर्ब होगा, पेनिट्रेट होगा और बहुत ही फॉल फ्लोरस आपकी स्किन दिखेगी, काफ़ी स्मूथ दिखेगी। तो ब्लेंडिंग करना बहुत ही मेन काम है। और बेस आप फेस के अकॉर्डिंग क्रायोलान, मेकअप स्टूडियो, हुडा सब में ही आता है, तो आप फेस के अकॉर्डिंग चॉइस कर सकते हैं कि डस्की टोन पर कौन सा बेस जाएगा। हर प्रोडक्ट्स का अपना अपना एक बेस होता है कि डस्की कलर पे कौन सा जाएगा। अभी तो फ़िलहाल मैंने मेकअप स्टूडियो का ही यूज़ किया है और बहुत ही अच्छा ये होता है, वाटरप्रूफ है, कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको डस्की कलर पर बेस लगाने में प्रॉब्लम होता है तो आप मिक्स एंड मैच करके भी बेस लगा सकते हैं, तो इससे आपको बहुत ही इजी लगेगा और कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक आप लाइट शेड लीजिए, एक आप डार्क शेड लीजिए, तो दोनों को मिक्स करके अप्लाई करेंगे तो बहुत ही अच्छा आपका बेस बन जाएगा। हमें बेस को सेट करने के लिए पाउडर यूज़ करना ज़रूरी होता है। वैसे फ़िलहाल डस्की कलर पर हम लोग बनाना पाउडर यूज़ करेंगे। ये हर ब्रांड में मिल जाता है, makeup studio, Kryolan and Forever वगैरह में भी मिल जाता है। तो अब हमें जो बेस को सेट करना होता है तो पाउडर यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारी जो लाइनिंग्स नहीं पड़ती है बेस में और ईज़िली वो बहुत ही अच्छा सेट हो जाता है और काफ़ी स्मूथ हो जाता है और लॉन्ग लास्टिंग के लिए एकदम बेस परफेक्ट हो जाता है।
एंड अंडर आइज़ के नीचे तो बहुत ही मेन होता है। अंडर आइज़ को पाउडर के ब्रश की हेल्प से बनाना वाला पाउडर यूज़ करेंगे। इससे हमारी जो लाइंस होती है ईज़िली वो रिड्यूस हो जाती है। फेस पे अच्छे से ब्लेंडिंग ज़रूरी होता है करना। ब्रश की हेल्प से या स्पॉन्ज एंड इसका जो पफ टाइप में होता है उससे भी यूज़ कर सकते हैं। एंड उसके बाद से हम लोग कंटोरिंग करेंगे। कंटोरिंग आप पाउडर बेस में भी यूज़ कर सकते हैं एंड क्रीमी बेस से भी यूज़ कर सकते हैं। वो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, चॉइस है। वैसे फ़िलहाल मैंने पाउडर बेस में यूज़ किया है, वो भी पाउडर बेस में और बहुत ही लाइट वेट में करेंगे। और जो इसकी लाइनिंग मैंने दी है, जो आप देख रहे हैं कि ईयर से और नोज़ एंड लिप्स के बीच से लाइनिंग जाती है, जो गाइडलाइन मेन होता है। अगर आप गाइडलाइन के अकॉर्डिंग कंटोर करेंगे तो बहुत ही इजी से कंटोर हो जाएगा आपको और कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप देख रहे हैं कि कंटोरिंग मैंने थोड़े से एरिया में किया है। देन उसके बाद से ब्लशिंग चिक्स पे स्प्राउट बना के करा सकते हैं। एंड बहुत छोटे स्मॉल देख रहे हैं कि ब्रश है, उसकी हेल्प से मैंने कंटोर किया है। नोज़ पे एकदम शार्प दिया है, तो जो जिससे क्या होता है कि नोज़ बहुत पतली दिखती है। तो देन उसके बाद से मैंने हाइलाइटर यूज़ किया है। हाइलाइटर से फेस काफ़ी ग्लॉसी सा दिखता है एंड बहुत शाइनिंग सा दिखता है। तो हाइलाइटर कहाँ पे करना है, ओनली चिक्स बोन्स पे करना है और अदरवाइज़ कहीं पे नहीं, नहीं तो वो इक्वल पूरा फेस शाइनिंग शाइनिंग दिखेगा तो वो नहीं अच्छा लगता है। तो आप अधिकतर चिक्स पे करिए एंड नोज को जो शार्प किया है उस पर आप हाइलाइटर यूज़ करिए एंड चिक्स पे और जो जो हाईलाइट वाले पॉइंट्स होते हैं तो उन्हीं पे ही हाइलाइटर यूज़ किया जाता है। देन उसके बाद से आईब्रो को डिफाइन करेंगे। आईब्रो को अच्छे से शेप देंगे जिससे आईज लुक बहुत ही परफेक्ट दिखता है और काफ़ी अमेजिंग दिखता है। एंड जो मैंने आई शेड यूज़ किया था ब्राउन शेड में, उसको मैं आईज़ के नीचे हल्के हल्के ब्रश से उसको थोड़ा सा ब्लेंड करेंगे, देन थोड़ा सा ग्लिटर यूज़ करेंगे। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही होगी एंड मेरी थ्योरी समझ में आ रही होगी। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, तो मैं आपकी प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट कर सकती हूँ। एंड देन उसके बाद से मैंने हेयर स्टाइल क्रिएट किया है। हेयर स्टाइल में क्रिम्पिंग बहुत ही मेन होता है। कोई भी ब्राइडल या पार्टी मेकअप में आगे की जो फ्रंट्स हेयर स्टाइल होती है उसमें क्रिम्पिंग एक मेन रोल होता है। और जो इसमें मैंने क्रिएट किया है जो लाइनिंग वाली हेयर लाइंस मैंने देख रहे हो आप कि मैंने हेयर लाइंस क्रिएट किया है इसमें। और इसमें जो इनकी एक्सेसरीज़ वगैरह होती है तो वो बहुत ही ईज़िली लग जाता है ये जो हेयर स्टाइल होती है। और आजकल ब्राइड में ऐसे ही हेयर स्टाइल बहुत अच्छा भी लगता है। आप देख सकते हैं, अगर आपके पास फ्ला, ओरिजिनल फ्लावर्स नहीं है तो आर्टिफिशियल्स से भी आप ब्राइड को चेंज कर सकते हैं, उनका हेयर स्टाइल बना सकते हैं। तो ये नहीं सोचिए कि आपको ओरिजिनल ही चाहिए तो आप आर्टिफिशियल से भी हेयर को क्रिएट कर सकते हैं। अभी तो मैंने फ़िलहाल आर्टिफिशियल से ही लुक क्रिएट किया है। आप लुक देख सकते हैं तो कितनी वो प्रिटी लग रही हैं और उनका आफ्टर एंड बिफोर पिक से ही आपको पता चल रहा है कि वो कितनी ब्यूटीफुल लग रही हैं। आप देख सकते हैं इनका कलर टोन एकदम चेंज हो गया है और काफ़ी हैवी भी नहीं लग रहा है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आई है और आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.